नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है।
दोस्तों, हम आपको चैनल के माध्यम से स्वास्थ्य संबंधी समाधान बताते हैं। बहुत सी शारीरिक समस्याओं को दूर करने हेतु हम आपको घरेलू उपायों के बारे में बताते रहते हैं। दोस्तों, आपका सही स्वास्थ्य और सुखी जीवन ही हमारा उद्देश्य है। आइए दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं अदरक की चाय के साइड इफेक्ट के बारे में भी जानें। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं अदरक के साइड इफेक्ट की। यूं तो अदरक की चाय पीने से सेहत के लिए कई फायदे होते हैं, लेकिन अति हर चीज की बुरी होती है। दोस्तों, अदरक की चाय अधिक मात्रा में सेवन करने से कुछ लोगों को पेट में जलन, सीने में जलन, पेट खराब जैसी समस्याएं हो सकती हैं। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि अदरक से कौन-कौन से नुकसान होते हैं। नंबर एक, पेट में खराबी। हालांकि अदरक की चाय पेट की समस्याओं को दूर करती है, लेकिन अदरक की चाय की उचित मात्रा व्यक्ति को हिसाब से अलग-अलग होती है। तो ऐसे में यह कहना मुमकिन है कि इस समस्या से बचने के लिए अदरक की चाय की कितनी मात्रा उपयोगी साबित होगी। खाली पेट अदरक की चाय का सेवन करने से आपका पेट खराब हो सकता है। University of Maryland medical centre के अनुसार ऐसा करने से गैस्ट्रोइंटेस्टिनल खराब हो सकता है। नंबर दो, गर्भपात का खतरा। गर्भावस्था में अदरक की चाय का सेवन करना चाहिए अथवा यह विवादास्पद मुद्दा है। कुछ लोगों का मानना है कि मॉर्निंग सिकनेस के लिए अदरक की चाय बहुत मददगार होती है, लेकिन कई जानकार गर्भस्थ शिशु पर बुरा असर होने के कारण गर्भवती को अदरक की चाय के लिए मना करने की सलाह देते हैं। गर्भावस्था के दौरान अदरक का सेवन मां और शिशु दोनों के लिए खतरनाक, क्योंकि इससे गर्भपात भी हो सकता है। इसलिए बेहतर है कि गर्भावस्था में अदरक की चाय का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ले लें। नंबर तीन, ब्लीडिंग का खतरा। ब्लड पतला करने वाली किसी भी दवा के साथ अदरक की चाय के सेवन से बचना चाहिए। यानी जो लोग हाई ब्लड प्रेशर की दवा का सेवन कर रहे हैं उन्हें किसी भी रूप में अदरक का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह ब्लड प्रेशर को कम करता है, जिससे हार्ट पल्पिटेशन की समस्या हो सकती है। इसके अलावा अदरक के सेवन से लोगों में होमोफीनिया जैसे रक्त विकार हो सकते हैं। इसीलिए दवाओं के साथ अदरक की चाय पीने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें। जलन, डायरिया और मतली की समस्या। अदरक की चाय का अधिक सेवन आपकी पाचन क्रिया को बिगाड़ सकता है। इसके कारण मुँह में जलन, डायरिया, मतली और यहाँ तक कि सीने में जलन की समस्या भी हो सकती है। इसके साथ ही इसके अधिक सेवन से शरीर में एसिड का निर्माण होने से एसिडिटी होती है। इसके अलावा डायबिटीज़ से ग्रस्त लोगों को किसी भी रूप में अदरक का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि अदरक शरीर में शुगर की मात्रा को कम कर देता है, जिससे हाइपोग्लाइसेमिया भी हो सकता है। भूख करती है कम। 2012 में मेटाबॉलिज्म क्लिनिकल एंड एक्सपेरिमेंटल में प्रकाशित एक पायलट अध्ययन के अनुसार अदरक का सेवन आपकी भूख को कम करता है। अध्ययन में शोधकर्ताओं को संदेह है कि अदरक में सेरोटोनिन हार्मोन की सांद्रता भूख को दबाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। इसलिए अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं तो अदरक को व अदरक के चाय के सेवन से बचें, आपकी भूख को यह कम कर सकती है। तो ये थी हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।